इस वीडियो में हम देखेंगे बहुत ही हेल्दी प्रोटीन और फाइबर से भरपूर ओट्स मटर चीला की रेसिपी। इसमें फाइबर की मात्रा ज़्यादा होने के कारण ये वज़न कम करने में हमें काफ़ी मदद करती है और आप इसे ब्रेकफास्ट, लंच या डिनर कभी भी खा सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Shraddha और आप सबका स्वागत है मेरे channel cooking time with Shraddha पर। तो चलिए देख लेते हैं ये हेल्दी और बहुत ज़्यादा टेस्टी रेसिपी कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हम लेंगे पाँच टेबलस्पून रोल्ड ओट्स। यहाँ पर मैंने रोल्ड ओट्स का इस्तेमाल इसलिए किया है क्योंकि उसमें फाइबर की मात्रा इंस्टेंट ओट्स से बहुत ज़्यादा होती है, जो हमें वज़न कम करने के लिए मदद करती है। अब इसमें हम डालेंगे आधा कप पानी और इसे सोक करने के लिए 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। रोल्ड ओट्स को सोक करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसमें जो फाइटिक एसिड है वो रिलीज़ हो जाता है और इसे डाइजेस्ट करना काफ़ी ईजी हो जाता है। अब ओट्स सोक हो रहे हैं तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। अब एक मिक्सी जार में हम लेंगे आधा कप मटर। इसमें हम ऐड करेंगे आधा इंच अदरक, जिसे मैंने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। तीन से चार लहसुन की कलियाँ, आधा इंच ताज़ी हल्दी। अगर आपके पास ताज़ी हल्दी नहीं है तो आप यहाँ पर एक चौथाई टीस्पून हल्दी का पाउडर डाल सकते हैं। फिर हम इसमें ऐड करेंगे एक हरी मिर्च, एक चौथाई टीस्पून अजवाइन, एक चौथाई टीस्पून जीरा, दो से तीन काली मिरी यानी ब्लैक पेपर कॉर्न। अगर आप वेट लॉस जर्नी पर हैं तो आप इसे बिल्कुल मिस ना करें। और फिर इसे चटपटा बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे आधे नींबू का रस। अब इसमें बिना पानी डाले हमें इसे अच्छे से पीस लेना है। इसे अच्छे से पीसने के बाद हम इसे एक बोल में निकाल लेंगे। ताज़े मटर में बहुत ज़्यादा वेजिटेबल प्रोटीन और फाइबर होता है। इसमें काफ़ी सारे विटामिन्स होने के साथ साथ फैट्स बहुत कम होते हैं और कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बिल्कुल नहीं होती। इसलिए जब भी मटर का सीज़न हो, आप अपने खाने में मटर ज़रूर ऐड करें। अब जो ओट्स हमने सोक करने के लिए रख दिए थे वो अच्छे से सोक हो गए हैं। अब इसका पानी हमें पूरी तरह से निकाल देना है। तो इस तरह से पूरा पानी निकालने के बाद हम इसे ऐड करेंगे मटर की पेस्ट में। फिर हम इसमें ऐड करेंगे मीडियम साइज़ बारीक कटी हुई प्याज, आधा कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया। धनिया के साथ साथ आप यहाँ पर 10 से 12 पुदीने के पत्ते भी डाल सकते हैं, जिससे इसका फ्लेवर और टेस्ट और भी बढ़ जाता है। फिर इसमें हम ऐड करेंगे चार टेबलस्पून बेसन और फिर हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार पिंक हिमालयन सॉल्ट या फिर ब्लैक सॉल्ट। अब इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छे से मिक्स करेंगे।
एक बात का ध्यान रखें कि हमें यहाँ पर पानी बिल्कुल ऐड नहीं करना है। ओट्स को हमने सोक करके रखा था, जिससे वे सॉफ्ट हो जाते हैं और अच्छे से मैश हो जाते हैं और हम आसानी से इसका डो बना पाते हैं। तो इस तरह से हमारा डो बिल्कुल तैयार है। इसे हम तीन पोर्शन में डिवाइड कर लेंगे। अब चीला बनाने के लिए मैंने एक पैन को गरम कर लिया है और थोड़ा सा घी उसके ऊपर लगा दिया है। अब उसमें से एक पोर्शन को हम पैन के सेंटर में रख के इस तरह से हल्के से प्रेस करके स्प्रेड करेंगे। इसे स्प्रेड करते वक्त आप गैस की फ्लेम एकदम लो रखें, जिसे आप इसे आसानी से स्प्रेड कर सकते हैं। या फिर मेरी पिछली वीडियो में जैसे हमने थालीपीठ बटर पेपर पर बनाकर बनाया था, उस मेथड से भी आप इसे बना सकते हैं। अगर इसे स्प्रेड करते वक्त ये अगर हाथों पर चिपक रहा है तो आप उंगलियों को थोड़ा सा पानी में डिप करें और इसे अच्छे से स्प्रेड करें। इस तरह से इसे स्प्रेड करके हम इसे जितना पतला बना सकते हैं उतना पतला बना लेंगे। अब चीला के ऊपर और साइड से हम थोड़ा सा घी डालेंगे, जो एक बहुत ही हेल्दी फैट का सोर्स है। अब इसे कवर करके दो मिनट के लिए हम लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे पकने देंगे। दो मिनट के बाद हम इसका ढक्कन निकाल देंगे। जब ये नीचे से क्रिस्पी और हल्का ब्राउन हो जाए, तब हम इसे पलटकर दूसरी साइड से भी अच्छे से क्रिस्पी होने देंगे। जब दोनों साइड से अच्छे से क्रिस्पी हो जाए, तब इसे एक प्लेट में हम निकाल देंगे। आप इसे दही के साथ खा सकते हैं। और फ्रेंड्स, बिलीव मी, ये हेल्दी होने के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। तो इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी। तो हम फिर मिलेंगे ऐसी ही हेल्दी रेसिपीज़ के साथ। तब तक खाते रहिए और खुश रहिए।